मुझा भूआ निकाले मुझा भूआ पूआ हम्म मुझा जये, गूदा आफ्टरनून we have next topic of budgeting beyond budgeting नाम ही सब कुछ बता देते हैं क्या सीखना है इसमें? कुछ नहीं beyond budgeting, budgeting से उठ के सोचो traditional way से उपर आओ पहले budget में पढ़ा क्या क्या था एक बर recapitulate करें तो एक तो budget में feedback, feed forward आपको बता है दूसरा आपको बने बताया था imposed style budget होता है participative budget होता है participative budget को बोलते है bottom up bottom up imposed को बोलते है top down अब general system यही रहा है कि budget चाहे नीचे से बने या फिर उपर से बने मीचे आला भी बनाएगा तो उपर से pass कराना होगा फिर वापस नीचे जाएगा अगर old up में भी आजाते है participative budget में भी आजाते है तो हमारे team members को लेकि हमने budget बनवाया और budget बनाने के बाद उसको उपर अपर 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 आजाता है वो reject कर देंगे तो फिर से बनाना पड़ेगा than whatever budgeting system we used to have in traditional system here basically it's like हम दो छोड़ देते है उसके उपर तरी को जो करना है कर उपर मतला participative budget से भी एक उपर लेवल है अब सब आप ही का है आप ही सोचो क्या करना है वो last में result को खली company results से मैच कराएंगे traditional system में एक था authoritarian style जिसमें आप top पे बैटे बैटे budget बना देंगे और नीचे flow में सब को भेजेंगे और उनको impose गया जाएगा यही करके दिखाना है उल्टा था उसका modern था उसका मान लीजे transformation हुआ जब participative budget का concept आया जिसमें नीचे में budget बनाने के लिए लोगो को बोला गया उपर लाके approve कराया reject होगा तो फिर से बनाने बोला जाएगा फिर उपर आएगा reject होगा फिर से बनाने बोला जाएगा फिर उपर आएगा फिर वही flow चलेगा बट यहां पे छोड़ दो इनको इनके हाल पे let them only think about the company's goal why we were in participative budget why we were calling it back to approve because we were not sure कि वो लोग जो बोल रहा होंगे वो company का गोल को achieve करेगा कि नहीं बट यहां पे हम लोग को training देना होता है कि you understand just the company's goal and do whatever you wish to इसका सबसे बडिया explanation beyond budgeting का यहां पे देखी एक model है page number आप देखो मिला यह diagram सब कुछ explain कर रहा देगे budget model में क्या होता है company का vision है mission strategy है फिर budget है फिर control कर रहा है फिर अगर deviate हो रहा है तो फिर budget को revise कर रहा है फिर वापस incentives दे रहा है budget को देख देख के या actual को देख देख के यह traditional model है अब यह नीचे यह budget आप नीचे लेवल से बना के ऊपर मंगवाई है या फिर ऊपर बना के नीचे भेजी बट एक flow था है यहां पे जिसमें company monitor कर रहा है vision आपका achieve हो रहा है कि नहीं हो रहा है budget से बट beyond budgeting में सब को छोड़ दिया उनके हवाले उनको vision समझा दिया देख रहे self governance management culture self governance आप खूद समझे अपने आपको कैसे चलाना है आप अपने लिए क्या budget बनाए मेरे से अप्रूव कराने का भी ज़रत नहीं है आप अपने आप बनाईए अपने आप चलाईए और last में दिखिए कि आप company का goal को achieve करवा परे की नहीं ठीक यह एकदम modern जमाना हो गया है जिसमें इस तरह से company को अपना budget बनाने का एक ideas दिया गया है बट जरूरी नहीं कि यह successful होगा ठीक है यहाँ पर objective होता है efficient utilization of financial capital and other resources adaptability and constant innovation इसका advantages भी है कि उनके हाथ में छोड़ दिया जाता है तो वो empowered feel करते है entrepreneur जैसे feel करते है तो वो लोग company का vision को अपना vision मान के अपने लिए strategy बना के अपने activities को plan करेंगे जो junior लोग है तो वो लोग में adaptability बहुत ज़ादा आजाएगा वो अपने हिसाब से सब कुछ सजा लेगा पता चला आप जिस तरह से अपने बना के गए थे उसके उपर सब कुछ छोड़ देगा दो सब कुछ अपने हिसाब से set कर लेगा बट उसमें innovation भी बहुत आता है तो लोग अपने हिसाब से जब करते हैं तो नया नया तरीका से करते हैं पता चला आप ऐसा उस समय तो सोची नहीं पाते हैं जब इनको खुद पर छोड़ दिया तो अपने हिसाब से जो चीजों को सजा आया इसमें innovation भी आ गया अब इसी का official description एक बार हम लोग पढ़ेंगे यहापे limitations of traditional budget आपको बता रहा है कि traditional budget की खामिया क्या क्या थी वो time consuming होता था costly होता था constraint, responsiveness and flexibility मतलब वहाँ पे जो budget में आ गया उसको पालन करना पड़ेगा often a barrier to change बदलना नहीं चाते थे budget जो बन गया आप उसके साब से ही आपको सब चलना है ज्यादा करके cost reduction पे दिमाग लगाते थे, value creation पे नहीं not on value creation value creation means creating something new whatever you used to उसके beyond जाना उसमें reinforce departmental barriers होता था rather than encouragement यह point समझ में आता है कि reinforce करना मतलब जो मैंने बोला वो करो और encourage मतलब आप खुद से करो तो पुराने budgeting में खुद से करने का मौका नहीं दिया जाता था और फिर make people feel undervalued भी होता था beyond budgeting एक ऐसा idea है that companies need to move beyond budgeting because of the inherent flaws because of the inherent flaws of budgeting especially when used to set contracts it is argued that a range of techniques यह मैंने अपने budget chapter में आपको सिखा है था rolling budgets rolling budgets क्या होता है जैसे generally आप एक budget बना देते हैं जो एक period तक valid होते है वो मान लिजे एक साल का sales का budget है जिसमें एक साल का sales target दिया हो गया पचास लाक रुपया rolling budget एक बार वापस explain करें एक साल का budget का target दिया हो पचास लाक मान लिजे आपके पास चार quarter है quarter 1, 2, 3, 4 तो rolling budget बोलता है कि आपको हर quarter performance analysis करना चाहिए मान लिजे हां पे साड़े बारा लाग का sales हुआ तो after quarter 1 is over you should review this साड़े बारा लाग का budget होने का बात है, you should review this and see what actual has been achieved say actual has been achieved as 20 lakhs so if you have a traditional budgeting here what your managers would be then targeting कि अब मुझे 3 quarter में सिर्फ कितना था, यहां पे हर quarter का अगर साड़े बारा लाग करके each है यहां पे साड़े बारा साड़े बारा साड़े बारा है समझ में रहा है, मैं क्या बोल रहा है total 50 lakh है एक साल का traditional budget में और actual of quarter 1 अगर कोई 20 lakh करके चला गया है तो managers क्या target करेंगे बचा हुआ 30 lakh ही तो करने का है मैं तो बाकी काफी यहां पे first में कर लिया तो वो lethargic हो जाएंगे अराम से चलेंगे, slow move करेंगे अपने potential को पूरी तरीके से use नहीं करेंगे इसलिए beyond budgeting मतलब beyond traditional system एक नया concept यह है कि आप क्या करो यहां पे review meeting conduct करो और आप इनको बोलो अब यहां से एक साल शुरू हो रहा है ठीक है जो next year का quarter 1 पे end होगा और अब उसका budget है साड़े बारा, साड़े बारा, साड़े बारा plus 20 तो नया budget जो आगया वो 57.5 का आगया आप इस target को अचीव करने का सोचिए तो budget क्या हुआ जैसे उसका एक interval lapse हुआ जैसे उस budget का एक interval lapse हुआ roll forward हो गया so that the budget period remained same as before and it got revised also as per the potential that our team is showing this is rolling forecast this is rolling budget understand this rolling budget बड़ी बड़ी कमनीों का एकदम normal process है मैं आपको यह बता दूंगे ऐसा कुछ भी नहीं कि इसमें पड़ अकदेमिक चीजे जैसे बड़ी बड़ी कमनी होगा मैं आपको पहले भी बताया था यह किसी क्लास में एक होता है annual operating plan जिसको budget बुलते हो लो और दूसरा होता है strategic plan जिसको यह लोग five years budget बुलते तो सोचो अभी 2018 आ रहा है for example 2018 में annual operating plan 2018 पे concentrate करेगा strategic plan 2018 से 2022 तक का cover करेगा 5 साल 2018, 2019, 2021 ठीक अब 2018 जब बीत जाएगा ठीक तो हिसाब से strategic plan के 40 साल बाकी है हिसाब से strategic plan तो 40 साल बचाना 2018 बीत गया तो 2019, 2021, 2022 4 बचाना strategic पे सोचना but actually next year 2019 का operating plan बनेगा और strategic plan roll forward हो जाएगा वहाँ पे strategic plan होगा 19 से लेकर 23 तक का हर साल strategic को roll over करते हैं और annual operating plan तो हर साल annual होता है अब इसी का ही मैंने टुकडा कर दिया annual का टुकडा कर दिया मैंने annual को roll over करा है understood but generally क्या होता है न annual operating plan को roll over करने से बड़ा organization में tension ज्यादा create हो जाता है कि budget एक तरह का performance indicator है आज वो budget में आप तुरंथ एक एक quarter बाद roll over करोगे तो budget को तो communicate भी करना पड़ता है न चारो तरफ पता चला सब जगा communicate ही नहीं हुआ तो आप roll over कर दिये अगर लोगों को ख़बर ही नहीं मिला फिर last में जब performance analysis हो रहा है वो negative जा रहा है incentive नहीं जा रहा तो लोग demoralized होगे कम नहीं छोडने लगेंगे तो roll over usually इतना frequent नहीं होना चाहिए मैंने concept के लिए समझाया generally अगर three years budget है तो उसको obviously roll over करते रहना चाहिए ऐसा नहीं कि जब three years अब खतम हो जाएगा फिर ही हम नया budget बनाएगे every year it should be rolled forward that is going beyond traditional budgeting traditional budgeting का एक level को आप जब आगे ले जाते हो उस ही कोई beyond budgeting बोल रहे such as rolling forecast such as market related targets can take place of traditional budgeting beyond budgeting is creating a new type of budget which was not there in traditional budgets ठीक है तो एक है rolling forecast दोसरा है market related targets and so on now beyond budgeting is an adaptive process it is decentralized यह सब आपको diagrams है बहुत सारा चीज़ क्लियर हो रहा है आप देखिए यह जो adaptive process है decentralized है देख रहे नब where leaders plan and control organizations centrally it is decentralized process यहाँ पर देखिए decentralized है unlike traditional budgeting traditional budgeting में क्या होता है जो company के leaders है वही सारा plan करेंगे बाकी execution नीचे पोता रहेगा but beyond budgeting में आप ही plan करो आप ही समझो मेरे से क्या पूछते हो characteristics में वही चीज रीपीट हो रहा है देखो आप पड़ सकते है keywords suitability यह important है यह सब सूट करेंगा यहाँ पर यह सब सूट करेंगे जहां पर यह रहाँ पर देखिए टिकनलोज़ चेंज हो जाता है तो business environment ही बूरा बदल जाता है industries using management methods such as TQM now TQM का क्या ज़रत है beyond budgeting में because TQM if you remember it used to involve Kaizen Kaizen means what continuous improvement through what through employee participation that was Kaizen employee logo को involve करके आप अपने आपे improvement लाइए so employee involvement करना है तो उनको empower भी करिये through beyond budgeting then industries undergoing radical change जहाँ पे भी परिवर्तन लाना है wherever you are seeking changes in business environment, वो external environment में changes हो या internal changes हो, वहाँ पे beyond budgeting सबसे जादा suit करेगा, वो external internal में भी adaptive होना पड़ता आपको और internal में भी adaptive होना पड़ता है जैसे अब भी देखे shopper stop shopper stop का sale थोड़ा गिरने लग गया जब से online वगरा shopping शुरू हो गया तो उन्होंने क्या किया पता है, sales में इतने जादा बढ़ा दिये, अपने counter पे कि आप अब shopper stop में जाते हैं, कि new market में जाते हैं, पता नहीं चलता है shopper stop में जाएए, पीछे पर जाएगा बोली ना सरे, बोली ना मैं, ये दें, ये दें, ये दें, ये आइए पिछे पर जाएग्रिशिव सेल्स, हर shopper stop counter spec, क्यों क्योंकि उन्हा ना से sales बहुत रास्टिकली एफेक्ट हो रहा है, तो ये क्या है, changes in external environment, in this case you have to resort to beyond budgeting cases, you have to come out of traditional budgeting, you cannot impose the things like you used to do before, okay, so beyond budgeting, beyond budgeting का फिर benefits वापस repeat है, these all are repeat, या either you read only from one segment, that is also enough, then principles for adaptive performance management, इसमें क्या-क्या आपको follow करना पड़ेगा, जिससे कि आप अपने employees से अपना budget बनवा के company चलवा लें, तो उसके कुछ principles आ रहे हैं, कि goal set करने पड़ेंगे, rewards देना होगा, planning करना होगा, control भी करना होगा, resources भी लाके देने होगे, coordination among the team members, as well as coordination of using the resources for proper use, अब यह सब जैसे मैंने देखा कि इतना theory exam में, ऐस सच कोई पूछता निया, right principles of beyond budgeting, ऐसा नहीं होता है, it is just for having some passive knowledge about the topic, जितना मैंने पहले भी भोला, जितना आप read करोगे, उतना passive knowledge इकथा होगा, and thousand और one का ratio चलता है passive active में, आप thousand words किसी चीज के बारे में पढ़ते हो, तो one or two word click करता है, तो यह सब इसलिए पढ़ना जरूरी है कि passively आप इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ चुक है, तो exam में जो भी आएगा, आप से लिखने को बनेगा, यह हमारा main logic होता है, read it like a novel, and try to connect all these points with the concept of implementing beyond budgeting, the more you read, at least exam में फिर जितना लिखना है, उतना words आपको मिल जाएगा, अब इसी को इन लोग explain कर रहे हैं, इसी को explain कर रहे हैं, leadership principles में, यह leadership ऐसे एक अलग से पढ़ाई होती है, leadership के उपर एक subject पढ़ाया जा सकता है, डिप्लोमा कोर्स हो सकता है, जिसका एक portion इनने उठा के बता दिया, leadership principles में आपको क्या-क्या दिखना है, customer focus, improving customer outcomes, not on meeting internal targets, focus everyone on improving customer outcomes, accountability means, answerable, answerability, और इसमें हर इंसान को जब हम हक दे रहे हैं, आप अपने इस आफसे budget बनाएंगे, तो आप obviously, अपने जिम्मेदारियों के लिए answerable भी रहेंगे, performance, champion success as winning in the marketplace, not on meeting internal targets, मतलब यहाँ पर यह बोल रहा है, कि आप तभी जीतोगे, जब आप market में कहीं stand करोगे, internal target आपने जो बनाया, उसको achieve कर लिए, तो हम आपको क्या माने, क्या आपने लिए target बना लिजे, कि हम अपने लिए costing में न, 40 लाएंगे, और आप 40 ले आए, तो क्या पाहर तोड़ लिया, जबकि पूरा हिंदुस्तान का सत्तर आया है, तो वही बोल रहे हैं, हमेशा आपको इस तरह से सोचना है, कि आपका success is winning in the market place, आप दूसरों से बहतर होके दिखाए, ना कि सिर्फ internal target set करके अपने आपसे बहतर होना, freedom to act, freedom to act, यह leadership का quality है, यह freedom नहीं दो गया, तो वह leader बनेगा कैसे, governance मतलब, based governance on clear values and boundaries, not detailed rules and budgets, self governance mechanism की बात हो रही है, तो उनको basic outline clear कर दीजे, कि यह तुम नहीं करना, टिक, बाकी तुम्हारे हाथ में, जैसे कुछ बच्चे होते हैं न, जो अपने family से दूर है के अभी पढ़ाई-बढ़ाई करने, दूसरे शेहर में आ गए, तो वो लोग तो beyond budgeting system में चल रहे हैं न, नहीं लगता है, self governance ही है, family ने खाली, दो-तीन outline बता दिया, हमारा values क्या, बाकी तुम देखो, तुम बनाओ, तुम समझो, कोई भज जाओ, तो बात करना, लीड गरो अपने जिंदगी को, है की नहीं, simple concept है, जैसे मैं पहली बार जब Calcutta छोड़के बैंगलोर पढ़ने और रहने गया था, तो मेरे पापा ने लास्ट में जाते जाते तीन बात कहीं, देख, बाकी तेरों को कुछ समझाने का नहीं, तीन बात याद रखना, क्या बताईए, एक, धर्म बरस्ट नहीं करना, जैसे वो कैसे बरस्ट होगा, नॉन्वेज नहीं खाएगा, किसी भी कीमत पर अंडा मान समझली, यह सब कुछ भी नहीं खाएगा, ठीक, दूसरा, और तीसरा, दारू मत पीना, अलकोहल मत पीना, बस, और बाकी अब जो तुम को सही लगे तुम वो करो, बाकी तुम लोग पढ़े लिखे जादा हो, बाकी पढ़े लिखे तुम लोग जादा हो, तुम लोग अपना ख्याल खूद रखो, कोई जरूरत होगी तुम बस एक एक बार फोन करना है हम लोग भी वैसे तुम जाके सेटल हो जाओगे तो एक बार आएंगे तो मेरे साथ तो यह हुआ कि मैं जब बैंगलोर गया वहां सेटल हुआ जब घर वाले प्रोग्राम बना रहे थी कि अब चलते हैं उसको सर्प्राइस देते हैं उसके पहले ही मैं पैक अप करके वापस आ गया अचानक तीन मेने बाद मैं फोन किया मम्मी मैं वापस आ रहा हूँ सारा पैक करके जितना बुरिया भी सर बनाया तो सब लिगे तो सब का होता है न एक नेचर यही बता रहे थी कि हुआ क्या यह सब यही बियॉंड बजेटिंग का प्रिंसिपल्स है इन्फर्मेशन जनरली आप दिखना जब घर में साथ में रहते थे थे न तो बहुत सरी बाते अपने लीडर लोगों से या अपने गवर्निंग बोड़ी से मनेजमेंट बोड़ी से करनी पाते थे बट जैसे घर से दूर होता है न तो सारी स्टोरीज पताई जाती है तो promote open and shared information बहुत सारी दिल की बाते खुल के की जाए वरना वेचारा अकिला रहेगा कैसे है ठीक है don't restrict it to those who need to know ऐसा नहीं करना चाहिए कि जिसको जवरत है उसको ही बताओ सब को सब चीज सब पता रहना चाहिए खुल है मिजाज से रहो जिसे के आपको experiences मिले implementation के लिए क्या है कि आपके कुछ steps है जो serial number wise यहां पे draw किये है define the case for change and provide an outline of the vision be prepared to convince the board जब घर से बार निकलो गए तो convince नहीं करना पड़ेगा कि जाना है मुझे कुछ करियर बनने के लिए get started design and implementation of new process train and educate people rethink the role of finance seventh change behavior new process not management orders evaluate the benefits consolidate the gains consolidate the gains मतलब जैसे क्या होता है ना beyond budgeting में हर team member को अपना हक दे दिया जाता है जा हो जो करना है करो अब वो लोग जो करके लाए उसको इकठा नहीं करोगे तो आपकी company का vision कैसे accomplish होगा हो क्या रहा है यहापे beyond budgeting में हो क्या रहा है company के vision का टुकड़ा टुकड़ा किया जा रहा है का टुकड़ा सौप दिया जा रहा है का टुकड़ा सौप कैसे लिखे सौप हो जाए हो S.A.U सौप दिया जाएगा सौप दिया जाएगा सौप you and you sob जब धाइ ठीक है भाई तुम लोग समझ जओ sob diya जाएगा आता होगा उतना Hindi तो नहीं आता है Hindi में क्या क्या आता है उतना Hindi आता है तो बात क्या था तुम लोगों का problem क्या हिए न हमें Hindi आता है न English आता है हना Bangla आता है और एक भाजा भी डंग से नियाती मारवाडी में भी आप बीच में इंग्लिस बोल देंगे बीच में अचानक हिंदी हो जाएगा कोई बाजा नियात अपने को सब मिला जुला के काम चला रहे ओके ठीक है ठीक है? सबसे मस्त है I think इसे बढ़िया एक्सपनेशन इस बुक का कुछ भी नहीं हो सकता था to help you understand what is beyond budgeting about अरे तो खतम हो गया अचा budget slack या दे आपको do you remember budget slack? desired budget is a flaw of participative budget where managers जिनको budget बनाने बोला जाएगा वो लो क्या करेंगे? कुछ याद आए? जिनको budget बनाने बोला जाता है managers को कि आप अपना budget बना के दिखाओ तो वो obviously easy budget बनाएगा न? जो कर सकता है और वो जो अपने लिए budget बनाया उसमें जो gap वो रग देगा उसी कोई budget slack बोल रहे ठीक? होगा? चैप्टर ट्रांसर प्राइजिंग कितना नंबर है? ग्यारा? नाइन? ट्रांसर प्राइजिंग महीं है तो? हाँ हाँ एक चीज दी बताना है अजा मेरे रचा पेज ये रहा 9.26 है दू़रे ट्रांसर प्राइजिंग ड्रांसर प्राइजिंग अंड तूप्राइजिंग सिस्टम यह ऐसे theoretical concept है but case study viewpoint से थोड़ा सा important है dual rate transfer pricing कैसा transfer pricing है ध्यान से सुन ले न इसमें जो transferer है वो अपना transfer को cost plus price पे लिखेगा cost plus price मतलब cost plus profit लेके record करेगा अपने books में transferer will record at cost plus profit but transferee को जब वो goods भेजेगा तो अपना cost भी बता के भेजेगा तो transferee जब उसको as a purchase record कर रहा है तो वो transferer का invoice value पे नहीं कर रहा है transferer का cost पे record कर रहा है that is dual rate transfer pricing the purchasing division records transfer price at marginal cost recording purchases at minimum cost मैंने एक situation भी समझाया था ऐसा क्यों करते है अब समझे जो product है उसको एक नए market में launch करना चाहते transferer ने बना के इसको भेज दिया transferee को डर था की ऐसा प्राइस न बोल दू ने मार्केट में जाके जिसे कंपनी को नुक्सान हो जाए to transferee required more information about the true cost of the goods which he recorded in his books so that he can fix sell price of his goods in such a way that company doesn't incur any loss maybe that this division will not earn that much profit or maybe that division ने जो अपने लिए profit record किया है वो actually earned नहीं भी होगा यसको class में भी बताया क्या था इक बार फिर से explain कर देते किसे division A है और division B है इसने एक चीज बनाई जिसका cost है 50 रुपे बट ये transfer उसको कर रहा है 70 रुपे तो profit आगया 20 बी को actually जब ये मिलेगा तो he should record it at 70 but in dual transfer pricing he is recording this input as 50 रुपे he needs the proper disclosure then he had his own cost which is say 30 रुपे so total cost came as 80 so to capture some market if he needs to fix price at 85 he can do so because he know कि ऐसे करने से company का जो profit है वो 5 रुपेया आएगा ही आएगा company को loss नहीं होगा correct goal congruency के लेकर है सब ये सोच रहा है company का फाइदा जो भी division company का फाइदा सोच के कुछ करता है तो वो goal congruency है ठीक है अब अगर ये ही 70 पे record किया होता तो 100 उसको minimum price दिखता वो 85 में market capture करी नहीं पाता तो ये ही dual part transfer pricing है dual part या dual rate transfer pricing है ठीक है इसमें एक flaw है जैसे company का profit पाच है जो division B का profit है B's profit is equal to company's profit but in general in transfer pricing how we say company's profit has arrived company's profit is supposed to be A plus B का profit तो क्या company के पास 25 रुपए profit आय है नहीं है समझ में रहे है तो you have to adjust this 20 rupees लब company में क्या होता होगा consolidation इसका books ले लो, इसका books ले लो, मिला दो और वो software कर रहा है या फिर कोई junior staff कर रहा है तो junior staff तो मिला देगा 20 plus 25, तो कम्नी की प्रोफित इखरे 25, वो तो रहुंग है, जबकि आसा होई निसकता, कि कम्नी का प्रोफित is equal to B's profit. तो you cannot write company's profit as 25. If you are writing 25, you have to adjust this 20 again. यहां पे लिखा हो, drawback, it can complicate the records. There may be result in errors in company's overall records. Profits shown by the divisions are artificial and need to be used only for internal evaluation. Class में भी हुआ है, revision करा रहे थे, क्योंकि इसी का एक जुडवा भाई है, dual rate का एक नाम और दिया हुआ है, two part. अब यह नहीं पढ़े, तो आप दोनों में mix up कराएंगे. Dual rate का एक भाई है, two part transfer pricing system. Two part. अब यह दो part का concept क्या है, इसमें transferor को बोला जाता है, आप जो transfer price quote कर रहे हैं, उसका दो part में quotation दीगे. अब कैसा दो part, जैसे transferor के यहाँ पर जो total cost है, उसका fixed cost भी होता है, variable cost भी होता है, plus profit भी चाहिए. तो यहाँ पर बोला जाएगा, आप fixed cost में अपना profit जोड़ के, एक recover करो, और दूसरा फिर बता दो, variable cost आपको क्या चाहिए. समझ मेरा scenario, transferor को क्या बोलेंगे, हम लोग transfer ही, हम खरीदने वाले, transferor से उसको क्या बोलेंगे, एसे नहीं कि 70 रुपया बोल दिया. ब्रेक अप में बोलिए, एक fixed वाला amount बोल दिजे, लंजम आपको 10 रुपया चाहिए. तब हम लोग का relation शुरू. फिर variable भी बता दिजे, कि हर unit का 15 रुपया चाहिए. दोनों बताइए. तो मुझे अगर 100 unit मंगाना है, तो मैं आपको 10 रुप एक बर पूरा ग्रॉस दे दूँगा, और फिर जितना unit मंगाना होगा, उसके साब से 15 रुपय करके देता रहूँगा. एक unit मंगा तो 15 रुपय दूँगा, हजार unit मंगाऊँगा तो 15 हजार दूँगा, confusion area है, इसलिए एक बार बता दिया, देखे हैं हाँ पर, marginal cost of production, plus a lump sum charge, which is fixed cost of transferor, अब उसमें profit भी वो include कर सकता है, में include profit, वो concept को ऐसा ध्यान से सुन लो, कि बुक बिना खुले भी नाम से click करना चाहिए, two part, two part का मतलब है, two part का मतलब है कि transfer price का two part होगा, एक fixed वाला, एक variable वाला, और dual rate, dual part नहीं है, dual rate, मतलब यह अलग rate पे बेच रहा है, वो अलग rate पे record कर रहा है, two part में एक ही price का दो भाग किया जा रहा है, इसका यह case study भी है, जो आप लोगों को पढ़ना है, important case study, यह हमारे mat में भी दिया हुआ है, हमारे mat में भी दिया हुआ है, आप उसको पढ़ेंगे, ठीक है, तो इसी के साथ, यह पूरा program over हो गया, तो आज का जो main agenda था, अब उस पे आ जाते हैं, now the next main agenda is, case studies, case study शुरू होगा अब,